फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे आयरिश राइटर और पोइट्री एडिटर Robert Lynd की एक ऐसे के बारे में जिसका नाम है On Not Being a Philosopher. Friends, philosopher का मतलब होता है दार्शनिक या नॉर्मल भाषा में कहें तो एक बुद्धिमान व्यक्ति। तो यहाँ पर जो राइटर हैं Robert Lynd, वो हमें कहते हैं कि कैसे जो फिलोसफर्स होते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा नॉलेज होती है और वो अपनी नॉलेज को समेटते हैं उनकी लिखी किसी बुक में। आप उस बुक को पढ़िएगा तो आपको उस फिलोसफ़र की सारी जो इंटेलिजेंस है वो मिल जाएगी, सारा ज्ञान मिल जाएगा। लेकिन इससे आप फिलोसफ़र नहीं बन जाते हैं। आप फिलोसफ़र कब बनते हैं? जब आप उनकी बातों को अपनी लाइफ में इस्तेमाल करते हैं। आप भी उनकी कही हर एक बात को अपने जीवन में इस्तेमाल करते हैं, वैसा ही करते हैं। सिर्फ किताबें पढ़ने से ऐसा नहीं होता है। आगे हम अगर इस ऐसे को पढ़ेंगे तो और बेहतर समझेंगे। फ्रेंड्स, Robert Lynd का पूरा नाम था रॉबर्ट विल्सन लिंड। वो एक Irish writer, poetry editor, literary essayist और नेशनलिस्ट थे। उनका जन्म हुआ था 20 अप्रैल 1879 में और उनकी डेथ हुई थी 6 अक्टूबर 1949 में। साथ ही उनकी फेमस works में the mantle of the emperor, the book of this and that, old and new masters, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं और इस ऐसे को समझने की कोशिश करते हैं। इस ऐसे की शुरुआत होती है एक कन्वर्सेशन से। ये जो Robert Lynd हैं ये एक होटल के लॉन्ज में बैठे हुए हैं और वहाँ पर कुछ लोग हैं इनके साथ। वो लोग आपस में डिस्कस कर रहे हैं कि क्या उन्होंने Epictetus की किताब को पढ़ा है। Epictetus एक फ़िलासफ़र थे, पुराने ज़माने के उनकी किताबें हैं। तो यहाँ पर ये लोग डिस्कस कर रहे हैं कि क्या तुमने Epictetus को पढ़ा है, उसे पढ़ना चाहिए, उसकी कई बातें जो हैं वो बहुत अच्छी हैं, बहुत इंटेलिजेंस देती हैं। और तुरंत ही जो Robert Lynd हैं उनका ध्यान जाता है इस पर। वो कहते हैं कि मैं भी हमेशा से Epictetus को पढ़ना चाहता था। Epictetus की बातें कितनी सही होती हैं ये मैं जानता हूँ और मैं भी उसकी किताब को पढ़ना चाहता था। मैंने तो कई बार Epictetus की कही हुई बात को अपनी भाषा में यूज़ भी किया है, यानी उनके वर्ड्स का यूज़ किया है, लेकिन कभी मैंने उन्हें पढ़ा नहीं। तो अब मैंने डिसाइड किया है कि मैं Epictetus को पढ़ूंगा ताकि जो उनकी बातें हैं वो मुझे और बेहतर समझ में आएँ।
अब आगे वो बताते हैं कि मैंने हमेशा से एक चीज़ सीखी है और वो ये है कि अगर आप कम समय में समझदार बनना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक सही किताब पढ़नी होगी। वो किताब जो समझदारी से भरी हुई हो। जब आप एक ऐसी किताब पढ़ेंगे तो उसमें लिखी सभी जो समझदारी की बातें हैं वो आपकी हो जाएंगी और आप भी समझदार बन जाएंगे। लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता। ये जो राइटर हैं कहते हैं कि मैंने सोलोमन की किताबें पढ़ी, मैंने इमर्सन की किताबें पढ़ी और मैंने मार्कस ऑरेलियस की किताबें पढ़ी। ये तीनों जो हैं ये बहुत बड़े फिलोसफर्स हैं। तो इन तीनों की किताबें मैंने पढ़ी, लेकिन उन्हें पढ़ने के बाद भी मुझ में कोई चेंज नहीं आया। जैसा मैं शुरू के समय था बिल्कुल वैसा ही था, अभी भी मैं उतना ही समझदार हूँ जितना पहले था, कोई चेंजेस नहीं आए। राइटर कहते हैं कि मुझ में ना इतना समय है, ना मेरे पास इतनी एनर्जी है कि मैं खुद से मेहनत करूँ ज्ञान पाने के लिए। जिस तरह से अगर मुझे फल चाहिए होते हैं तो मैं जा कर के दुकान वाले को पैसा देता हूँ और फल ले लेता हूँ, अंडे खरीद लेता हूँ, मेडिसिन ले लेता हूँ, इन सबको पैसे देकर मैं ख़रीद लेता हूँ। उसी तरह मैं जो नॉलेज है, जो ज्ञान है, उसे भी पैसे देकर ख़रीदना चाहता हूँ। और वो कैसे हो सकता है तो सिर्फ किताबों के कारण। लेकिन इन सभी जो फिलोसफर्स हैं इनकी किताबें पढ़कर मुझे कोई नॉलेज नहीं मिला, लेकिन मेरी उम्मीद जो है वो ख़त्म नहीं हुई है। मुझे आज भी विश्वास है कि एक सही किताब मिलनी चाहिए। जैसे ही मुझे वो सही किताब मिलेगी मैं ज़रूर ही समझदार हो जाऊंगा। अब यहाँ पर इस होटल में जो लोगों की बातें उसने सुनी थी, उसकी बातों को सुनकर उसने डिसाइड किया कि अब वो Epictetus की किताब पढ़ेगा। तो वो कहते हैं कि मैं अपने कमरे में एक आराम कुर्सी में बैठा, मैंने स्मोकिंग करना शुरू किया और आराम से बैठकर मैं Epictetus की किताब को पढ़ने लगा। अब Epictetus की किताब को पढ़ते हुए वो कहते हैं कि मुझे बड़ा एक्साइटमेंट फील हो रहा था, बड़ा मज़ा आ रहा था और मैं उसे पढ़ना चाहता था, मेरा इंटरेस्ट था वो किताब पढ़ने में, तो इसलिए और मज़ा आ रहा था। अब आगे कहते हैं कि Epictetus की जो ओपिनियंस हैं, जो उसने कहा है उस किताब में, मैं उससे एग्री करता हूँ। ज़्यादातर जो उनकी बातें हैं मैं उससे एग्री करता हूँ। वो कहते हैं कि पेन यानी दर्द, डेथ यानी मृत्यु और पॉवर्टी यानी गरीबी, इन तीनों चीज़ों पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, तो इसलिए इनके बारे में ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए, इन्हें इग्नोर करना चाहिए। और राइटर कहते हैं कि मैं इससे एग्री करता हूँ। साथ ही वो कहते हैं कि ऐसी चीज़ें, ऐसी पावरफुल चीज़ें जिस पर आपका कंट्रोल नहीं हो, जैसे कि कोई अर्थक्वेक यानी भूकंप या किसी टायरेंट यानी तानाशाह का जो ऑपरेशन होता है उसके लोगों पर, उस पर भी तुम्हारा कंट्रोल नहीं है, तो उसके बारे में भी मत सोचो, टेंशन नहीं लो। और जो Robert Lynd है वो कहते हैं कि हाँ बात तो सही है, इन सब पर मेरा कोई कंट्रोल नहीं है और मैं एग्री करता हूँ कि मुझे इसके लिए टेंशन नहीं लेना चाहिए। लेकिन वो कहते हैं कि ये बातें मैंने पढ़ी, लेकिन मैं इसे रियल लाइफ में कैसे फॉलो करूँ?
अगर मैं कमरे में बैठकर किताबें पढ़ रहा हूँ और एक अर्थक्वेक आ जाए, एक भूकंप आ जाए, तो कैसे मैं अपनी जान बचाने के लिए बाहर नहीं भागूँ, कैसे मैं इसे इग्नोर करूँ ये सोचकर कि अर्थक्वेक पर मेरा कोई हक नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं है। इसलिए ये किताबें पढ़ना आसान है, लेकिन इन्हें फॉलो करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। आगे वो कहते हैं कि और भी कई सारे फिलोसफर्स हैं, जैसे सोक्राट्स हैं, बहुत ही फेमस फिलोसफर रहे हैं, उनकी भी बातें कहीं ना कहीं इसी बात पर इशारा करती हैं कि जान का डर नहीं होना चाहिए, मृत्यु से घबराना नहीं चाहिए और नेचर के सामने खुद का सिर झुकाना चाहिए, उससे लड़ने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। साथ ही Epictetus आगे कहते हैं कि हमें गुस्से पर कंट्रोल रखना चाहिए, यानी जल्दी गुस्सा नहीं करना चाहिए और जो अपने फेलो मैन हैं, जो आपके साथ और जो ह्यूमन बींग्स रहते हैं, उनसे अच्छा बिहेव करना चाहिए। अब इसका एक एग्जाम्पल देते हैं और कहते हैं कि अगर आप अपने सर्वेंट से गर्म पानी मांगते हैं और आपका सर्वेंट जो है वो आपकी बात पर ध्यान नहीं देता, या आपको गर्म पानी के जगह ठंडा पानी ला देता है, या आपकी बात को इग्नोर करके घर से बाहर चला जाता है, तो आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल रखना है और उसे कुछ भला बुरा नहीं कहना है, ये सोचकर कि वो जो है वो आपका भाई है, क्योंकि वो भी एक दूसरा ह्यूमन बीइंग है तो वो भी आपका भाई है, सभी को उसी एक भगवान ने बनाया है। अब राइटर कहते हैं, ये जो Robert Lynd है, ये कहते हैं कि बात तो सही है, मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि हाँ उसे भी उसी भगवान ने बनाया है, लेकिन अगर ऐसे सिचुएशन कभी हो जाएं, मान लो कि अगर मैं उससे खाना मांगूं और तीन घंटे तक वो मुझे खाना लाकर ना दे और बाद में कहे कि घर में खाने का कोई सामान नहीं है, तो कैसे मैं गुस्सा ना करूं? मैं कैसे ये सोचूं कि उसे भी उसी भगवान ने बनाया है, वो मेरा भाई है। इस तरह की बातें उस समय दिमाग में नहीं आती हैं, बल्कि गुस्सा आता है। तो आखिर ऐसा फॉलो करना अपनी लाइफ में पॉसिबल है या नहीं है, ये नहीं समझ पा रहा हूँ। साथ ही वो कहते हैं कि Epictetus जो हैं वो कभी कोई रेस्टोरेंट तो गए नहीं होंगे, अपने घर में ही खाते होंगे, बहुत पुराने ज़माने के लोग हैं ये, तो रेस्टोरेंट तो कभी गए नहीं होंगे। तो जो रेस्टोरेंट में ख़राब सर्विसेज होते हैं कि खाना ख़राब ला करके मिला है, खाने का स्वाद ख़राब है, खाना ठंडा है, इस तरह की प्रॉब्लम्स तो उन्होंने कभी झेली नहीं होंगी। तो वो जो मुझे एडवाइस दे रहे हैं ये उनके समय में शायद सही रहा होगा, आज के समय में इसे फॉलो कर पाना लगभग इम्पॉसिबल है। आगे वो कहते हैं कि Epictetus ने एक अच्छी बात लिखी है कि हमें मटेरियल पोजीशन से, यानी जो भौतिक वस्तुएं हैं, कपड़े, गहने, पैसे, सोना चांदी, इनसे ज़्यादा अट्रैक्ट नहीं होना है, इनके प्रति आकर्षित नहीं होना है, बल्कि इन्हें ऐसा देखना चाहिए कि हाँ ये हमारी ज़िंदगी जीने के लिए जितना ज़रूरत है उतना हो, एक्सेस नहीं चाहिए, क्योंकि ज़्यादा एक्सेस की जो चाहत होती है वो इंसान को दुखी कर देती है। हमेशा हमारे मन में रहेगा कि हमें और सोना चांदी मिले, और नए कपड़े मिले, और नए जूते मिलें, तो इससे हम क्या होंगे, कभी खुश नहीं होंगे, सेटिस्फाइड नहीं होंगे। और साथ ही Epictetus कहते हैं कि अपने कपड़ों पर ध्यान मत दो, ये मत देखो कि तुम अपने कपड़े में कैसे लग रहे हो, कपड़ा तुम्हारा नया है, चमक रहा है या नहीं। और साथ ही अगर कोई तुम्हारे कपड़े चुरा ले या तुम्हारा जूता चुरा ले तो उस पर गुस्सा मत करो। ये सोचो कि उसने क्या किया है, तुम्हारे कपड़े ले जा करके उसने अपने साथ एक अट्रैक्शन अपने साथ ले लिया है, भौतिक वस्तुओं का जो लगाव है वो अपने साथ लेके गया है और तुमसे एक प्रॉब्लम, एक परेशानी जो है उसने कम कर दी। बात तो सही है, सुनने में सही लगती है, लेकिन आप इमेजिन करिए कि आपने एक नई हैट खरीदी और फिर उस हैट को किसी ने चुरा लिया, तो कैसे गुस्सा नहीं आएगा? कैसे आप ये सोचें कि अच्छा हुआ किसी ने चुरा ली, नहीं तो भौतिक वस्तुओं का मुझे लगाव हो जाता। तो इन सभी बातों से Robert Lynd परेशान हैं, कहते हैं कि मैं तो इस बात को मानना चाहता हूँ, रियल लाइफ में फॉलो करना चाहता हूँ, लेकिन ये हो नहीं पा रहा, क्योंकि इस तरह के काम करना उतना ही मुश्किल है जितना घर में पहनने वाली चप्पलों को पहनकर हिमालय पहाड़ पर चढ़ना है। आप घर में पहनने वाले चप्पलों को पहनकर हिमालय पे नहीं चढ़ सकते, बहुत मुश्किल होगा, नामुमकिन है लगभग। तो वैसा ही कुछ Robert Lynd का यहाँ पर हाल हो गया है। साथ ही वो आगे कहते हैं कि इन सभी चीज़ों के बावजूद आपको ऐसा कोई इंसान नहीं मिलेगा जो ये कहेगा कि सुकरात या Epictetus जो थे वो मूर्ख थे। सभी कहते हैं कि हाँ, वो फिलोसफर्स थे, बहुत बड़े ज्ञानी थे। यहाँ तक कि जो आदमी हर महीने दस हज़ार डॉलर्स कमाता होगा वो भी कहेगा कि हाँ, Epictetus बहुत अच्छे थे, लेकिन Epictetus की बात को ना मानकर वो और ज़्यादा पैसे कमाने की कोशिश करेगा। साथ ही जो चीज़ें हमें Epictetus की बुद्धिमानी लगती हैं, अगर वो कोई हमारे जान पहचान में फॉलो करने लगे तो हम उसे पागल कहेंगे। अगर किसी के कपड़े चोरी हो गए, जूते चोरी हो गए और वो कहेगा कि अच्छा हुआ चोरी हो गए, मुझे भौतिक वस्तुओं का लगाव हो जाता, तो क्या होगा? जो उसके दोस्त हैं, परिवार वाले हैं, ये कहेंगे कि वो पागल हो चुका है या उसका दिमाग धीरे-धीरे ख़राब हो रहा है। तो जो Epictetus की बातें हैं वो सुनने में तो बड़ी अच्छी हैं, लेकिन उन्हें फॉलो कर पाना बहुत मुश्किल है। उन्हें कौन फॉलो कर सकता है? तो जो सेंट्स हैं, यानी जो ऋषि मुनि होते हैं जिन्होंने ये नॉर्मल लाइफ को छोड़ दिया है, वही बस इसे फॉलो कर सकते हैं।
तो अब एंड में राइटर बस यही कहते हैं कि ये दो अलग-अलग चीज़ें हैं, यानी फ़िलासफ़र्स जो हैं, दार्शनिक जो हैं, उन्हें पढ़ना हमें पसंद है, उन्हें पढ़ना चाहिए, लेकिन जो मटेरियलिस्टिक चीज़ें हैं हमारे पास उनका भी ख्याल रखना चाहिए, उन्हें भी हम छोड़ नहीं सकते हैं। दुनिया बदल चुकी है और हमारी ज़रूरतें बदल चुकी हैं। हम Epictetus के समय में नहीं जीते हैं, आज के मॉडर्न वर्ल्ड में जीते हैं और Epictetus की तरह सोचकर हमारा काम नहीं चलने वाला। लेकिन अगर हमने Epictetus को फॉलो नहीं किया तो क्या हम वाइज नहीं बनेंगे? क्या हम फिलोसफर्स नहीं बन पाएंगे, समझदार नहीं बन पाएंगे? तो इसका क्या तरीका है? तरीका तो बस वही है कि आपको Epictetus की किताबें पढ़नी होंगी और यही किताबें पढ़कर आप समझदार बन सकते हैं और यही राइटर का सपना है, उसका ड्रीम है। तो दोस्तों यहाँ पर ये एसे जो है ये ख़त्म होती है। बहुत ही सिंपल एसे है, लेकिन बहुत सारे पॉइंट्स पर फोकस करती है कि किस तरह एक फ़िलासफ़र को पढ़ना आसान है, उसे समझना आसान है, लेकिन एक फ़िलासफ़र की बातों को फॉलो करना, खुद एक फ़िलासफ़र बन पाना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो फ्रेंड्स ये थी Robert Lynd की essay On Not Being a Philosopher. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करें।